का स्वागत है आज का कोश्चन हमारा टाइम मेरे बारे में चलनेजिंग स्रीजर राउंड के बारे में जानना चाहते हैं इस वीडियो को पॉस करके कंटेंड को पूरी जानकारी ले सकते हैं हम स्केशल टेस् Talking नो बन सकते हैं यह लोगो सवाल क्या है लोगों का बोल रहा है ड्रेन पी लिव स्प्लेस ए इस ट्रेवलि לא स्पीड वफ 120 किलोमीटर पर आवर र है ।्रेम य२े यजु पी जो है वो ए को लीव कर रही यानि एसे इहर से निकल रही है ट्रेन फी 120 किलो मीटर पर आवर की चार्ट से ठीक है फिर क्या बोल रहा है थैसे पहले इसने in और फोर आवर लेटर प्रेंट जैसे हैं 4 ओर लेटर बोला तो फोर आवर में चलेघी कितना 120 इक किटन एंटब हैStudии 120 इंटब 4 यहाँ पर180 किलो मेटर में इसने चल दी संब चल देsu है train q will be 36 km ahead of p ठीक है train q जो है p को 36 km आगे रहेगा in x hour कितने घंटों में x घंटे में and the speed of train q is speed of train q is कितना 160 km per hour ठीक है speed of train q जो है वो कितना है 160 km per hour ठीक है अब देखो ध्यान से यहां पर हमारा सवाल में आगे क्या बोल रहा है ठीक है सबसे पहले हमें यहां पर यह x की value निकालनी होगे ठीक है जब q भी यहां से चार घंटे के बाद चल रहा है और यहां से पी हमारा इसकी चाल 120 km पड़ावर है तो जब यह दोनों चल रहे हैं तो 36 km आगे होगा कब एक्स घंटे में यानि एक्स घंटे में उसने कितनी दूरी टोटल टाइक की है चार सो असी प्लस में कितना 36 ठीक है अब जब दोनों सेम डारेक्शन कर रहे हैं तो दोनों के espíड क्या होगे डिफंस में यानि कि 160 – 120 यानी applis 10 equally अब इसको काट दो यहांसर 4 से काट 210 बारे में 4 से कर जाएगा Clubs शायर 9 बारे विव देज्ट में 119 अपन में 10 , 12.9 अब ठीक है इसकी मेली तो कितनी 12.9 आवर हमारा सवाल में क्या बोला है find a bus travel what distance in x plus 3.1 आवर यानि x plus में 3.1 की value जो होगी 12.9 plus में 3.1 ठीक है यानि कि यह हमें देदेगा 16 ठीक है कितना देदेगा 0.1 जोड़ेंगे तो 13 13 16 ठीक है 16 हो गया if speed of bus is 75% of speed of train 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 peak speed का कितना है 75% तो हमें distance निकालने के लिए हमें time मालू में 60 और speed क्या है 120 का 75% that is 3 by 4 ठीक है बस इसी को solve करता है 4 सा यह कर जाएगा तीस बार में 3 x 3 9 16 x 9 हमारा होता है 144 और एक साथ में 0 यानि कि total distance जो बस travel करेगा वो travel करेगा 1440 किलोमेटर और इसी एक साथ हमारा अंसर कितना है 1440 अब आप लोगो यह क्लियर हो आप आप लोगो यह क्लियर होगा